हेलो फ्रेंट्स वेलकम टू वेशे कुकिंग तो आज हम बनाएंगे चावल की मठी जो की बहुत जादा टेस्टी बनती है और इसे न बेलने की जरुवत है बहुत ही आसानी से बन जाती है, खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी भी है, अगर रेसिपी आपको आज की अच्छी लगे, तो प्लीज चैनल को स्क्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें, जिससे मेरे आने वाली वीडियो की सारी नोटिफिकेशन आपको आसान आप उसको यूज कर सकते हैं, ओईल करम हो जाएगा, तो यहां हम डालेंगे एक चम्मच अजवाइन, क्रश करके हाँ से डालें, हाँ से अच्छे से मशल लें, मसलने के बाद ही अजवाइन को इसमें आट करें, जब अजवाइन अच्छे से पक जाएगी, तो हींग पाव अब ही मेथी को भी आट करेंगे, सबी चीजों को अच्छे से पका लें, इसके बाद इसमें हम डालेंगे एक बलास पानी, तो जिस क्वाइन आटा लें, उसी के गॉर्डिंग आप यहां पे पानी आट करें, अच्छे से मिक्स कर दें सबी चीजों को, अब टेस्ट के आटे को आट करेंगे, नमक को हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है, अब हम इसमें चावल का आटा और बेसन आट करेंगे, हमारे पानी में साइट से बोईल आ चुका है, इसलिए हम इसमें बेसन और बेसन और चावल के आटे को भी आट कर देंगे, और अच्छे से मिक्स करे है तो अच्छे से आपको सभी को मिला लेना है तकी सारी चीजें आपस में अच्छे के लिए पाँच मिनट बाल को झींद्र को मारी अबष्टर प्रेमिक्षर अभी थोडा सा गरम हैं आप इसको त्aneल कर झाक्छokol रेलि arios का रही चाहिक Pittsburgh कोiorsrada और इसको एब वी तो एक को एधर। अगर मिक्ष आपके हाथ में चिपकता है तो आप थोड़ा सा हाथ में लगा लें, मैंने यहां नहीं लगाए क्योंकि मिक्स बहुत ही कम चिपक रहा है, ज्यादा नहीं चिपक रहा है, डो रेडी हो चुका है, अब इसका एक पोशन हाथ में लेंगे इस तरीके से, और दोनो ज्यादा पतला नहीं करें, थोड़ा सा मोटा ही रखें, तोकि यह थलकेल की मोटी जो मठी होती ना, वो बहुत ज्यादा टेस्टी लगती है, बहुत पतला करेंगे तो चावाल का आटा है, यह तूट भी सकता है, मठी आमारी तूट सकती है, एक कैची की मदद से, इसको ह नाइफ की जरूवत नहीं है, तो इस तरीके से मोटे-मोटे साइज में आपको उसको कट कर लेना है, यकीन मानिए, बहुत जादा टेस्टी होती है, बच्चों को भी आप इसको बना कर खिला सकते हैं, स्नैक्स में, बच्चे बाहर का खाते हैं, आप इनको घर की यह चीज करके सारे स्नैक्स को यसे ही कट कर लेना है, अब हमें कड़ाई में ओईल चड़ा दिया पहले से ओईल हमारा गरम हो चुका है, बहुत ज़्यादा गरम नहीं होना चाहिए, मीडियम होट ओईल में आपको इसको फ्राइ करना है, सभी को इंडाल देंगे, तीन पोशन में हम इसको डालेंगे, एक साथ बहुत जादा नहीं डालेंगे, यह तो आपस में चिपक सकते हैं, और जब तक यह थोड़े से कोकना हो जाए, दो मिनट बाद ही आप इनको हाथ लगाएं, दो मिनट से पहले आप इसको कलचुल भी ना टच करें, नहीं तो यह टूट सकते हैं, क्योंकि यह थोड़े से पके हुए हैं, इसलिए, तो आप दो मिनट बाद ही कलचुल को टच करें, ताकि आपको पलटने में आसानी हो, और यह बिल्कुल अलग-अलग बनेंगे, तो तूटेंगे भी नहीं, आपस में चिपकेंगे भी नहीं, दो मिनट हो चुके हमने इसक इसको मीडियम फ्लेम पे ही इसको फ्राय करें, मीडियम टू लो फ्लेम पे रिकिन हाई फ्लेम बिल्कुल ना करें, यह अंदर सी अच्छे से क्रंची नहीं बनेंगे, तो बस हमारे स्नैक्स बिल्कुर अच्छे से फ्राय हो गए हैं, आप देख पा रहे हैं, कितने बढ़ इसी तरही हम एक बावल में निकाल लेंगे और इसी तरीके से हम दूसरा पॉर्शन भी ऐसे ही डाल देंगे थोड़ा-थोड़ा करक्या है करें इसी तरही हम बागियों को भी हम इसी तरीके से करेंगे दो मिनट तक बिल्कुल हाथ ना लगा है जब हलके से कुक हो जाए तब आप इनको अच्छे से पलट दें और इनको फ्राइ करके निकालने तो दूसरा पोश्चन में हमारा फ्राइ हो गया है इसी तरीके से इम तीसरे को भी आइट कर देंगे तीसरे में भी थोड़ा बचा इसको मैंने सारा एट कर दिया है इसको फिर अभी हमें टाच नहीं करना बिल्कुल भी थोड़े बहुत उपर हैं इसको मैं नीचे कर देती हूं इसी तरीके सा आप एको इसको भी निकाल लेना है तो सारी मठ्षियां हमारी बनके बिल्कुल तयार हो चुकी है उपर से अगर आपको आज की रेसेपी अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर दीजेगा तो आप देख पा रहे हैं कितनी बढ़ियां हमारी हैं मठियां बनके त्यार हो हैं बिल्कुल आराम से टूट रही हैं और बिल्कुल क्रंची खस्ते बनी हैं तो आप भी सरूर ट्राय करें इस दिवाली यह अमेजिंग सी रेसेपी अगर आप कोई रेसेपी अच्छी लगे तो चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर दीजेगा और फॉलो करें में फेस्बूक इंस्टाग्राम और यूट्यूब पर प्लीज ट्राय करिए मुझे कर दे hem weak में जरूर बताईगा कि आप भूई रेसेपी कैसी लगी औहाई सि और भी रेसेपीस देखने के याप मेरे चेनल को सब्सक्राइब करें और मेरे चनल की प्ले लिस्ट में जा कि आप और ऐसी और भी रेसेपीस देख देख सकतें हैं तब तक के लिए टेख कियर बाबाई मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में गनेरे से